जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं बोल कि लब आजाद हैं तेरे, मैं अभिसार शर्मा। हकीकत क्या है मैं आपको बताता हूं कोरोना की। हकीकत आपके स्क्रीन पर है। पिछले 24 घंटों में दो लाख तिहत्तर हजार आठ सौ दस कोविड के मामले और इससे हुई हैं एक हजार छह सौ उन्नीस मौतें। और आज मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ यह दावा कर रहा हूं कि जो दो लाख तिहत्तर हजार आठ सौ दस का आंकड़ा है ना, हकीकत में इससे पांच गुना ज्यादा मैं दावे के साथ कह सकता हूं दोस्तों, पिछले 24 घंटों में कम से कम 10 लोग कोरोना वायरस से संक्रमित होंगे, मगर हर जगह छुपाया जा रहा है मामलों की। आपके स्क्रीन पर यह है मॉडल राज गुजरात की खबर हिंदू की, जहां पर असल आंकड़े को, चाहे मृतकों का आंकड़ा हो चाहे कोरोना संक्रमित का आंकड़ा, उसे छुपाया जा रहा है। यह भूल जाइए, जिस राज्य में मैं रहता हूं, सामने लाशें जल रही हैं उन लोगों की जो कोरोना से मारे गए, मगर प्रशासन यह कह रहा है कि इनकी मौत ही नहीं हुई कोरोना से। और यही तस्वीर हर जगह है। मैं ये समझना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी सरकार से कि आपको और कितनी मौतें चाहिए ताकि आप पश्चिम बंगाल में अपनी चुनावी रैलीज को रद्द कर सकें। वहां की जो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी कह रही हैं कि ठीक है, जो अगले तीन चरण बचे हुए हैं उसे आप एक चरण में निपटा के खत्म कीजिए। RahulGandhi ने यह ट्वीट किया है जिसमें वो कह दिया कि अब मैं और आगे रैलीज नहीं करूंगा। हालांकि उनकी पार्टी के अधीर रंजन चौधरी जो हैं खुल के रैलीज कर रहे हैं, तो यह दोहरा मापदंड कांग्रेस का दिखाई दे रहा है। मुद्दा वो नहीं है। जब दो प्रमुख दावेदार कह रहे हैं कि भाई हम रैलीज नहीं करेंगे या आप तीन चरणों को एक चरण में कर दो, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किसने रोका यह ऐलान करने से? आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो भारतीय जनता पार्टी के नेता और देश के गृह मंत्री AmitShah एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन चुनावी रैलीज कर रहे हैं। क्या किसी को लिहाज है? क्या इंसानी जान की कोई कीमत है आपके जहन में? दोस्तों, बोल के लब आजाद है तेरे में मैं आपको बतलाने वाला हूं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के विचित्र बयान और विचित्र बर्ताव। आपकी स्क्रीन पर यह हैं गुजरात के नेता VijayShah. ये पहुंच गए वडोदरा के एक उस जगह पर जहां पर लोगों का अंतिम संस्कार किया जा रहा था और कुछ मुसलमान मदद कर रहे थे। यह शख्स पहुंच गया और यह बोलने लगा कि कोई मुसलमान छुएगा नहीं किसी लाश को, अंतिम संस्कार नहीं होने देगा। मतलब एक तो मुसलमान आ रहे हैं, मदद कर रहे हैं, ये एक ऐसा दौर है जितने ज्यादा हाथ जुड़े उतना बेहतर, मगर इस आदमी को यहां पर भी जहर करना है, यहां पर भी ये जहर खेलेगा। अरे किस मिट्टी के बने हो तुम? कितना जहर भरा है तुम्हारे अंदर?
क्या शर्म नहीं आती तुमको? और बात यहां नहीं रुकती दोस्तों, मैं आपको बतलाना चाहता हूं कि बेशक इनके जैसे सज्जन हैं, मगर कुछ लोग हैं भारतीय जनता पार्टी के अंदर जिनमें समझ है, मैं ये नहीं कह रहा हूं नहीं है। इसी खबर के मुताबिक यह भी कहा गया है, Meanwhile, Mayor Rokadia, along with State Minister Yogesh Patel and officer on special duty to Vadodara Vinod Rao on Sunday held a meeting with the members of the Muslim community to thank them for their support during the pandemic and seek further help. शुक्रिया अदा किया। इनमें से दो बीजेपी के नेता हैं, एक मंत्री हैं और वहां पर ड्यूटी पे हैं। तो मैं चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के ये नेता सामने आए, बजाय कि ये शख्स डॉक्टर VijayShah, पता नहीं कहां के डॉक्टर हैं और किस चीज के डॉक्टर हैं। बात यहां नहीं रुकती है। आपकी स्क्रीन पर यह खबर, गुजरात पुलिस ने ब्रक फार्मा पर देर रात रेड मारी, और रेड क्यों मारी मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। A top executive of a Daman-based pharmaceutical company and his aide have been arrested from Valsad district in Gujarat for allegedly black marketing Remdesivir drug, which is in high demand for the treatment of COVID-19 patients. इसका मतलब यह क्या है कि कालाबाजी बाजारी कर रही थी ये कंपनी ब्रक फार्मा, और इनमें दो लोगों की गिरफ्तारी हुई है। एक तो मनीष सिंह जो कि उनके टेक्निकल डायरेक्टर हैं, और साथ ही उनके साथी वरुण कुंद्रा। अब क्या होता है दोस्तों, महाराष्ट्र के अंदर 4.5 करोड़ की लागत की ड्रग्स इसी तरह से, यही जो रेमडेसिविर ड्रग है वो रहस्यमय तरीके से आ रहा था, और इसको लेकर वहां की पुलिस पूछताछ कर रही थी उनके एक मुलाजिम से। और क्या आप जानते हैं कि ब्रुक फार्मा को बचाने के लिए कौन पहुंच गया? मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूं। यह वीडियो कांग्रेस के नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने ट्वीट किया है। आप देखिए किस तरह से हड़का रहे हैं यहां पर पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis, एक और बीजेपी के नेता। यह वीडियो का यह अंश देखिए दोस्तों,
गुड फेथ नाही आहे. म्हणजे तुमची मी मी स्पष्ट सांगतो Manjunath, it is not good faith.
Sir,
तुम्हाला माहिती आहे की नाही मला माहित नाही. I am not blaming you, पण it is not in good faith.
sir,
हे आम्हाला द्यायला निघाले, दुपारी यांना धमकी दिली आणि जो धमकी जी आहे आम्ही टेप करून ठेवली आहे. धमकी दिली, मग
sir, that that thing I I humbly submit you that I was not aware of, sir. It was not in my notice.
हे पत्र इकडे देतात, इकडे धमक्या देतात आणि त्याला उचलून आणतात.
क्या कह रही हैं इसमें प्रियंका गांधी आपके स्क्रीन पर। जब देश के कोने-कोने से लोग रेमडेसिविर उपलब्ध कराने की गुहार लगा रहे हैं और तमाम लोग जान बचाने के लिए किसी भी तरह एक शीशी रेमडेसिविर जुटाने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, उस समय जिम्मेदार पद पर रह चुके भाजपा नेता का रेमडेसिविर की जमाखोरी करने का कृत्य मानवता के खिलाफ अपराध है।
क्या कहा इस मुद्दे पर खुद Devendra Fadnavis ने, आप सुनिए।
और ये सारा जो कुछ माल अभी ज्यादा नहीं था, जो कुछ माल मिल सकता था वो महाराष्ट्र में लाने वाले थे। आज दोपहर में हमारे जो एफडीए के मिनिस्टर साहब हैं, उनके पीएनए ओएसडी, उन्होंने उनको फोन करके एक प्रकार से धमकी दी कि ऐसे कैसे आप इनको माल दे रहे हो और हमको माल आपने देना चाहिए, इनको कैसे दे रहे हो। और उसके बाद प्रवीण दरेकर जी ने भी उनसे बात की, हमने उसको रिकॉर्ड कर लिया है। तो उसके बाद रात को नौ बजे दस लोग उनके घर जाते हैं और उसको उठा के लाते हैं यहाँ पर। और जब हमने यहाँ पर आकर पूछा तो अब डीसीपी हमको ये कह रहे हैं कि भाई हमने तो केवल हमको कुछ इंटेलिजेंस मिला था कि कुछ एक्सपोर्टर्स के पास साठ हजार वायल्स है और इसलिए हमने उसकी जानकारी लेने के लिए, मैंने बोला स्पेसिफिक आपके पास इनके पास कितना ऐसा कुछ आया है या इनके एक्सपोर्टर के पास है कोई आपके पास? बोले नहीं। फिर उन्होंने कहा कि हमने उनको लेटर भी दिखाया कि एफडीए ने इनको परमिशन दिया, तो उन्होंने कहा ये लेटर हमको कम्युनिकेट ही नहीं हुआ था। इस प्रकार से वो जो कि उनको कहना था उन्होंने कहा। लेकिन ये जो सारी राजनीति चल रही है ये बहुत गलत राजनीति है।
सुना आपने Devendra Fadnavis को? कुछ दिनों पहले क्या हुआ था, सीआरआर पाटिल ने इसी तरह से जमाखोरी की और वो ले गए थे भारतीय जनता पार्टी के मुख्यालय से, वहाँ से बांटना शुरू कर दिया। देखिए, जब देश एक चुनौती का सामना कर रहा है ना, तो अनुशासनहीनता नहीं हो सकती। मैं ये समझना चाहता हूँ कि क्या कर रहे हैं Devendra Fadnavis, आप तो मुख्यमंत्री रह चुके हैं, आप उस फार्मा कंपनी का बचाव करने आ गए जिस पर कालाबाजारी करने के आरोप में गिरफ्तारी किसी और ने नहीं, गुजरात में आप ही की सरकार ने किया, आप ही की पुलिस ने किया है। और दोस्तों, ये खबर देखिए, इंदौर की खबर है। यहाँ क्या होता है, गुजरात से ऑक्सीजन से भरा एक ट्रक सामने आता है। ये वीडियो आप देख रहे हैं इस वक्त स्क्रीन पर। आप जानते हैं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने इसे दो घंटे तक रोक कर रखा। क्यों? क्योंकि उन्हें प्रेस के सामने फोटो खिंचवानी थी, वहाँ पूजा करनी थी। आप ये वीडियो देखिए दोस्तों, और आपको पता चलेगा कि मदद करना जज्बा नहीं है, मगर उसको लेकर शोर करना, फोटो खिंचवाना। देखिए वीडियो, आप समझ जाएँगे।
शान्तिरन्तरिक्षगुं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्ति ब्रह्म शान्तिः सर्वगुं शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सामः शान्तिरेधि सुशान्तिर्भवतु सिद्धश्रीम।
बात यहाँ नहीं रुकती। आपकी स्क्रीन पर यह है देश के माननीय रेल मंत्री PiyushGoyal, उनका यह वाहियात बयान आपको सुनना पड़ेगा। ये कह रहे हैं कि राज्य सरकारों को ऑक्सीजन की जो डिमांड है उस पर काबू पाना चाहिए, यानी कि ऑक्सीजन की मांग पर काबू पाना चाहिए, और कुछ जो मरीज हैं वो ऑक्सीजन को ऐसे ही बर्बाद कर रहे हैं। मैं इन माननीय से समझना चाहूँगा कि ऑक्सीजन की डिमांड पर काबू कैसे पाते हैं। यानी कि अगर मुझे मेडिकल ऑक्सीजन की जरूरत है, मैं कोरोना से प्रभावित हूँ, तो मैं कैसे कंट्रोल करूँ बताइए? क्या मैं अपने एक नथुने पे ऐसे हाथ रखूँ और सिर्फ एक नथुने से सांस लूँ?
क्या बात करते हैं आप PiyushGoyal जी? आप तो पढ़े लिखे आदमी होंगे, देश के रेल मंत्री हैं तो पढ़े लिखे होने चाहिए आपको। और इन्होंने क्या कहा सुनिए दोस्तों, सुनिए।
जहाँ पे पेशेंट को जरूरत है उतना ही ऑक्सीजन लगाना चाहिए। कई जगह पे वेस्टेज की भी खबर आ रही है, कई जगह पेशेंट को ना जरूरत होते हुए भी ऑक्सीजन लगाने की खबर आ रही है।
ये जो आपको मैंने तमाम मिसालें बताई, ये सत्ताधारी नेता हैं, इनके हाथ में ताकत है, इनके हाथ में इस देश का मुस्तकबिल है। और देखिए किस तरह की बातें कर रहे हैं ये लोग। संवेदनहीनता तो दूर की बात है, क्योंकि जब गृह मंत्री AmitShah से यह पूछा गया, क्या पूछा गया देश के गृह मंत्री AmitShah से कि कोरोना रैलीज जो हैं कहीं वो कोरोना तो नहीं बढ़ा रहे हैं, तो उनका यह कहना था कि देखिए महाराष्ट्र में बढ़ रहे हैं मामले, वहाँ तो रैलीज नहीं है, चुनावी रैलीज नहीं है। मगर फिर एक और हकीकत है जिसे आप भूल रहे हैं। मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray prime minister's office को फोन करते हैं कि मुझे आपसे बात करनी है, मगर प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस उन्हें पलटकर बोलता है कि पीएमओ जो है, यानी कि प्रधानमंत्री जो हैं, वो बंगाल में चुनावी रैलीज कर रहे हैं। एक मुख्यमंत्री जो कह रहा है ऑक्सीजन की कमी है, मुझे आपसे बात करनी है। देखिए अगर मुख्यमंत्री खुद ऑक्सीजन के लिए फोन कर रहा है तो कोई बहुत बड़ी बात है भाई। मगर फिर आपका दफ्तर यह कहता है कि नहीं, ऑक्सीजन वो जो हैं बंगाल में ऑक्सीजन ले रहे हैं, मतलब चुनावी रैलीज कर रहे हैं। नहीं, कुछ तो कहीं पर कोई हद होनी चाहिए। फिर नवाब मलिक जो कि मंत्री हैं उद्धव ठाकरे सरकार में, उनका यह दावा कि यह कहा गया है कई कंपनीज को कि वो रेमडेसिविर ड्रग जो है महाराष्ट्र को उपलब्ध ना कराएँ, वरना उनके लाइसेंस कैंसिल कर दिए जाएँगे। मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि यह कमी क्यों? आपने एक बयान दिया, मैं पढ़ के सुनाना चाहता हूँ आपका बयान। विगत कुछ महीनों से हमने कोरोना संबंधित सभी प्रतिबंध लगाने का अधिकार राज्यों को दिए हैं, क्योंकि आज हर राज्य की स्थिति एक सी नहीं है। इसलिए कोरोना से लड़ने के लिए हर राज्य को अपने यहाँ की स्थिति के हिसाब से खुद निर्णय लेने होंगे और केंद्र सरकार उनकी पूरी मदद करेगा। दो चीजें कह रहे हैं। एक तो ये कह रहे हैं कि अब राज्य सरकार खुद निर्णय ले, मगर वो ये भी कह रहे हैं कि केंद्र सरकार उनकी मदद करेगी। अमित जी, मैं आपके सामने कुछ हकीकत रखना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप इसके जवाब दीजिए। तीन चेहरों पर गौर कीजिए। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, दिल्ली के मुख्यमंत्री ArvindKejriwal और महाराष्ट्र के मंत्री नवाब मलिक। क्या कह रहे हैं नवाब मलिक आपके स्क्रीन पर? महाराष्ट्र के मंत्री नवाब मलिक कहते हैं कि जो कंपनी रेमडेसिविर देती है, इन्हें धमकाया गया है कि अगर महाराष्ट्र को दिया तो लाइसेंस कैंसिल कर देंगे।
ऐसा दावा भी क्यों कर रहे हैं, बताइए। दूसरी बात, झारखंड के सीएम, आपके स्क्रीन पे दोस्तों यह खत है, यह खत उन्होंने लिखा है केंद्र सरकार को, और इसमें उन्होंने क्या लिखा है? झारखंड के सीएम इस खत के मुताबिक पड़ोसी देश बांग्लादेश से जीवन बचाने वाली दवाई मांग रहे हैं, जिसके लिए आपातकालीन इस्तेमाल के लिए उन्हें फिफ्टी थाउजेंड वील्स खरीद रहे हैं वो। जी हां, इमरजेंसी यूज के लिए वो बांग्लादेश से दवाई मांग रहे हैं। जिस बांग्लादेश को भारतीय जनता पार्टी का प्रचार तंत्र गाली देता रहता है, हमारे एक मुख्यमंत्री इतने बेबस हो गए हैं कि उन्हें बांग्लादेश से दवाई मंगानी पड़ रही है और इसके लिए वो केंद्र सरकार से मशवरा ले रहे हैं। अब दिल्ली के मुख्यमंत्री ArvindKejriwal, दिल्ली के सीएम ArvindKejriwal कह रहे हैं कि दिल्ली के हिस्से की मेडिकल ऑक्सीजन दूसरे राज्यों को दी जा रही है। मैं इस मुद्दे की बात ही नहीं करना चाहता हूं कि ये तीनों सही बोल रहे हैं, गलत बोल रहे हैं। मैं आपसे यह बोलना चाहता हूं कि राज्यों और केंद्र में इतना फर्क क्यों, इतनी दूरी क्यों? आज की तारीख में दोनों में तालमेल होना चाहिए। प्रधानमंत्री जो हैं वो बात भी नहीं कर सकते एक राज्य के मुख्यमंत्री से, क्योंकि उन्हें बंगाल में चुनावी रैलीज करनी होती हैं। और यहां पर गुहार लगा रहे हैं अलग-अलग राज्यों के मुख्यमंत्री, अलग-अलग राज्यों के मंत्री, और कह रहे हैं कि हमें केंद्र से कोई सहयोग नहीं मिल रहा है। आज मैं इस सरकार से समझना चाहता हूं कि आपकी प्राथमिकता क्या है, कोई जवाबदेही होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। और सबसे दुख की बात यह कि जैसे कि मैंने कार्यक्रम में आपको बताया कि ब्रक फार्मा को डिफेंड करने के लिए पहुंच गए आप पुलिस के पास Devendra Fadnavis. क्या आप जानते हैं ब्रक फार्मा को अनुमति नहीं मिली है रेमडेसिविर जो है डिस्ट्रीब्यूट करने की? आपके सामने दोस्तों यह है लोकमत की खबर, जिसमें पता चल चुका है कि ब्रक फार्मा को अभी अनुमति नहीं मिली है रेमडेसिविर ड्रग बांटने की। और ये देखिए, ये जो है सामने आपके प्रमाण क्या कह, कह रहे हैं वो देखिए। We will be grateful to get the chance to supply the product of Remdesivir injection to the government of Maharashtra as well as to the local market of Maharashtra, subject to approval from Food and Drug Administration Daman. इन्हें अभी तक दमन से अनुमति नहीं मिली है ये ड्रग बांटने की, और ये पहुंच गए। इन पर यह भी आरोप है कि ये कालाबाजी बाजारी कर रहे हैं, और इनके समर्थन में कौन आ गया? ये शख्स Devendra Fadnavis. आपकी सत्ता है केंद्र में, आप इस तरह का गैर जिम्मेदाराना बर्ताव नहीं कर सकते, समझे कि नहीं? दोस्तों मैं अब आपको बताने वाला हूं एक छोटा सा वीडियो। इस वीडियो में देखिए कि भारत में पिछले एक साल में कोरोना का ग्राफ कैसे बढ़ा, फिर कैसे गिरा जनवरी तक आते आते, और फिर अचानक किस तरह से बढ़ गया। देखिए वीडियो।
मैं जानता हूं कि आप लोगों में से कई लोग सवाल कर रहे हैं कि जनवरी फरवरी में तो नीचे गिर गया था, यही वजह है कि हम में से कई लोग लापरवाह हो गए। बिल्कुल सही कहा आपने, यही वजह है कि कई लोग लापरवाह हो गए। मगर देश की जनता तो लापरवाह हो सकती है, क्या सरकार भी लापरवाह हो सकती है? बताइए। सब जानते थे कि कोरोना की दूसरी लहर आ सकती थी, लोग लगातार चेतावनी दे रहे थे, लोग यह भी कह रहे थे कि देखिए आप सिर्फ दो वैक्सीन्स पर आश्रित मत रहिए, आप बड़े पैमाने पर वैक्सीन मंगाइए। यह बात RahulGandhi भी कह रहे थे, मगर आपने RahulGandhi को क्या कहा कि तुम जो है वैक्सीन कंपनीज की दलाली कर रहे हो। आपने उनकी बात नहीं मानी। फिर आपको कुछ दिनों पहले चार पांच कंपनी से टीके मंगवाने पड़ रहे हैं। तो सच यह है दोस्तों, मैं मानता हूं कि कोरोना नीचे गया, फिर अचानक ऊपर बढ़ गया, मगर केंद्र सरकार को उसके लिए तैयार होना चाहिए था। आज आपने राज्यों को छोड़ दिया है, मगर दूसरी तरफ वैक्सीन्स पर आपका पूरा नियंत्रण है, ड्रग्स पर आपका पूरा नियंत्रण है, मगर केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को छोड़ दिया। आप उनके साथ कोई संवाद नहीं करना चाहते हैं, सलीके से नहीं करना चाहते हैं। नहीं, मैं वो फोटो अपॉर्चुनिटीज की बात नहीं करता हूं जिसमें प्रधानमंत्री बैठ जाते हैं और फिर एक वीडियो स्क्रीन पर सभी मुख्यमंत्रियों से बात कर रहे थे। नहीं, वो मैं वो बात नहीं कर रहा हूं। सही मायने में सार्थक तौर पर बातचीत में उसकी बात कर रहा हूं, वो पूरी तरह से मिसिंग है। हकीकत यह है दोस्तों, और उसके अलावा कुछ नहीं। दोस्तों, आप जानते हैं कि मैं खुद 10-12 लोगों से संपर्क में हूं। किसी को बेड नहीं मिल रहा है, किसी को रेमडेसिविर इंजेक्शन नहीं मिल रहा है, किसी को ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है। मैं इतना बेबस हूं खुद कि मैं मुश्किल से एक या दो लोगों की मदद कर पा रहा हूं, और वो भी नहीं, वो भी आंशिक तौर पर। मेरे अपने गृह राज्य मध्य प्रदेश में, जहां का, जिस शहर का मैं रहने वाला हूं, छिंदवाड़ा, वहां हालात बद से बदतर हो रहे हैं। मैं जिस शहर में रहता हूं, नोएडा, गाजियाबाद, वहां बेबसी का आलम है हर तरफ। इसलिए मेरी आप सबसे प्रार्थना कि सुरक्षित रहें, अपने घर में रहें, ऑक्सीजन मास्क पहने, खुद को एक्सपोज ना करें, घर से बाहर तभी निकलें जब बहुत जरूरी हो, क्योंकि व्यवस्था आपका इलाज करने के लिए तैयार नहीं है। ढेरों तस्वीरें सामने आ चुकी हैं, खुद व्यवस्था ने हाथ खड़े कर लिए हैं। अब आप पर है कि आप में से जो लोग संक्रमित नहीं है वो लोग अपना ध्यान रखें। यह हाथ जोड़कर मेरी आपसे प्रार्थना है। बोल के लब आजाद है तेरे में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।